हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम गणित के पेपर का यहाँ हल देखेंगे। फ्रेंड्स, आप सभी को 27 फरवरी को जो गणित का पेपर है, इसमें से आपके मैक्सिमम सवाल आपके बोर्ड के एग्ज़ाम में देखने के लिए मिलेगा, तो आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। ये 2024 के लिए एक प्रकार का वायरल प्रश्न पेपर है, तो आप इसका संपूर्ण हल जरूर देखिए। यहाँ पे देखिए पेपर का जो सेट है डी वाई है, ठीक है। आपको देखिए पेपर को हल करने के लिए जो समय मिलेगा बोर्ड के एग्जाम में तीन घंटा पंद्रह मिनट का संपूर्ण समय मिलता है और पूर्णांक जो रहेगा टोटल सत्तर नंबर का रहने वाला है। यहाँ पे इसके कुछ निर्देश दिए गए हैं, जिस निर्देश के बारे में आप सभी पहले से जान रहे हैं। आप सभी को इम्पोर्टेंट जो निर्देश रहता है उसको सिर्फ बता दे रहे हैं। देखिए पहला निर्देश तो यही रहता है कि आपको प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए पंद्रह मिनट का संपूर्ण समय मिलेगा, यानी कि पंद्रह मिनट तक आप इस प्रश्न को पत्र पढ़ सकते हैं। दूसरा यहाँ पे आपका रहता है कि खंड अ में बीस अंक का बहुविकल्पी प्रश्न रहता है, जिसे ओ एम आर सीट पर भरना रहता है। इसमें आपको ओ एम आर सीट एक बार भर लेते हैं तो ओ एम आर सीट भरने के बाद उसमें आप काट पीट, इरेजर या वाइटनर का किसी प्रकार का संशोधन नहीं कर सकते, नहीं इसका प्रयोग कर सकते हैं, ठीक है। और इसमें आपका खंड ब होता है, खंड ब में पचास अंक का संक्षिप्त उत्तरी वर्णनात्मक प्रश्न रहता है, जिसे आप उत्तर पुस्तिका पे देना रहता है, ठीक है। इसके कुछ इंपॉर्टेंट ये निर्देश थे, इसके अलावा जितने भी निर्देश हैं आप इसको पढ़ सकते हैं, ठीक है। जो इंपॉर्टेंट निर्देश थे आप सभी को बता दिए। आपका समय न गंवाते हुए सीधे प्रश्न को हल कराते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए आपका खंड अ है, जिसमें आपको बीस बहु विकल्पी प्रश्न पूछेगा, जिससे ओ एम आर सीट पर हल करना रहेगा। इन सभी सवालों को आप सभी को सिंपल तरीका से और पूरा डिटेल में समझाने वाले हैं, तो आप वीडियो को लास्ट तक बने रहिएगा। मैक्सिमम सवाल आपके बोर्ड के एग्जाम में इसी प्रश्न पत्र से आएगा, ये हंड्रेड परसेंटेज की गारंटी देते हैं, तो आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए बहुविकल्पी प्रश्न है, ठीक है। पहला सवाल आपसे क्या पूछ रहा है कि बिंदु P जो दिया है दो कामा माइनस तीन और Q जो दिया है दस कामा वाई के बीच की दूरी कितना है, दस मात्रक है, तो y का मान ज्ञात कीजिए, ये एक नंबर का है। अब देखिए इस प्रकार के सवाल को आपको बोर्ड के एग्जाम में लगाना रहेगा तो कैसे लगाएंगे। यहाँ पे एक चीज़ बता देंगे, देखिए ये आपका तो एक नंबर में पूछा है, लेकिन आपके प्रश्न पत्रों में ये कम से कम दो नंबर या चार नंबर में भी ये प्रश्न आता है, ठीक है। तो इसको आप डिटेल से पूरा बताते हैं, जैसे बोर्ड के एग्जाम में दो नंबर या चार नंबर में ये प्रश्न पूछ देता है तो आप कैसे लगाएंगे। यहाँ पे आपको बहुविकल्पी पूछा है, लेकिन अन्य प्रश्न पत्रों में पिछले साल के पेपरों में ये जो प्रश्न है आपके दो नंबर चार नंबर में भी पूछा गया है, ठीक है। इसको ध्यान से समझिए। देखिए यहाँ पे क्या करना है, इस सवाल को लगाते समय यहाँ पे P और Q दो बिंदु है, यानी कि देखिए ये इस प्रकार से एक रेखा है और यहाँ पे P दिया है, यहाँ पे Q दिया है। इसका दिया है कि दो कामा माइनस तीन है और यहाँ पे कितना है दस कामा वाई है।
यहाँ पे इसके बीच की दूरी कितना दिया, दस मात्रक दे चुका है, ठीक है। यहाँ पे y का मान पूछ रहा है, तो इस प्रकार के सवाल को आप कैसे लगाएंगे देखिए। पहले नंबर तो यहाँ पे मान लीजिए कि ये एक्स वन है, ये वाई वन है, ये एक्स टू है, ये वाई टू मान लीजिएगा। अब दो बिंदुओं के बीच की दूरी यानी पी क्यू के बीच की दूरी का फार्मूला लगाइए, पी क्यू के बीच की की दूरी, ठीक है, बराबर क्या होता है फार्मूला, देखिए x one minus x two का होल स्क्वायर होता है plus y one minus y two का होल स्क्वायर, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए पी क्यू के बीच की दूरी कितना दिया है दस, तो यहाँ पे दस रख लीजिए बराबर अंडर रूट में एक्स वन का मान कितना दिया है दो माइनस एक्स टू का मान दस है तो दस स्क्वायर कर लीजिए प्लस वाई वन का मान कितना है माइनस तीन और वाई टू का मान कितना है वाई, तो यहाँ पे स्क्वायर कर लीजिए, ठीक है। इतना करने के बाद देखिए क्या करना है, यहाँ पे दस लिखिए, यहाँ पे देखिए दस में से दो घटाएंगे तो माइनस आठ का स्क्वायर हो जाएगा, यहाँ माइनस तीन है और माइनस वाई का स्क्वायर है, ठीक है। अब क्या करेंगे, जब भी ऐसा सवाल रहेगा तो यहाँ से स्क्वायर हटा, मतलब करड़ी जो है हटाना पड़ेगा। तो इसके लिए क्या लिखा जाता है कि दोनों पक्षों का, दोनों पक्षों का वर्ग करने पर, वर्ग करने पर, ठीक है। ये देखिए बोर्ड के एग्जाम में चार नंबर में प्रश्न पूछा गया, इसलिए यहाँ पर डिटेल में बता रहे हैं, आप डिटेल में समझ लीजिए। यदि बोर्ड के एग्जाम में यही प्रश्न चार नंबर में दे देगा तो आप कैसे लगाएंगे, ठीक है। यहाँ पे देखिए दस है तो दस का स्क्वायर कर लीजिए, यहाँ पे रूट में कितना है देखिए माइनस आठ का स्क्वायर करेंगे तो चौंसठ हो जाएगा। यहाँ पे देखिए प्लस क्वेश्चन माइनस तीन माइनस वाई का स्क्वायर कर लीजिए, यहाँ पे स्क्वायर कर लीजिए, दोनों पक्षों को वर्ग कर लिए। देखिए दस का स्क्वायर करेंगे तो सौ हो जाएगा, यहाँ जैसे ही इसका स्क्वायर करेंगे कड़ी हट जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा चौंसठ प्लस माइनस तीन माइनस वाई का स्क्वायर, ठीक है। अब क्या करेंगे, यहाँ पे सौ है तो सौ रहने दीजिए, चौंसठ को इधर पक्षांतर कीजिए तो माइनस चौंसठ हो जाएगा। अब यहाँ पे कितना बचेगा, माइनस तीन माइनस वाई का स्क्वायर। देखिए इसका ए माइनस बी या ए प्लस बी के फार्मूला पर विस्तार मत कीजिएगा, ठीक है, ये ध्यान देना है आपको। देखिए यहाँ से घटाएंगे तो कितना होगा आपका, तो छत्तीस बचेगा, यहाँ से होगा माइनस तीन माइनस वाई का स्क्वायर। देखिए यहाँ से स्क्वायर हटाने के लिए अब क्या लिखेंगे कि दोनों पक्षों का वर्गमूल लेने पर, यहाँ से स्क्वायर हटाना है ना तो दोनों पक्षों का, दोनों पक्षों का वर्गमूल लेने पर या करड़ी लेने पर लिख दीजिएगा ना, वर्गमूल लेने पर। यहाँ करड़ी में कितना हो जाएगा, छत्तीस हो जाएगा, यहाँ करड़ी में कितना हो जाएगा, माइनस तीन माइनस वाई का स्क्वायर। देखिए छत्तीस का वर्गमूल कितना होगा, छः होता है, माइनस तीन माइनस वाई का स्क्वायर है यहाँ पे, तो ये हट जाएगा, तो क्या करड़ी हट जाएगा, तो माइनस तीन और माइनस, देखिए माइनस तीन है या माइनस वाई है।
आप क्या करेंगे, माइनस तीन को इधर पक्षांतर करेंगे छः हो जाएगा, माइनस इधर आकर प्लस तीन हो जाएगा, ये माइनस वाई हो जाएगा, छः तीन नौ तो माइनस वाई। तो आपको वाई का मान ज्ञात करना है तो माइनस इधर आ जाएगा तो माइनस नौ बराबर क्या हो जाएगा, सिर्फ वाई। तो वाई का मान कितना आया आपका, तो वाई का मान आ गया माइनस नौ, ठीक है। देखिए ये आपका चार नंबर में सवाल या दो नंबर में पूछता है, आपको बार बार बता रहे हैं, लेकिन यहाँ पे वो विकल्प ही दिया है, तो यहाँ वाई का मान कितना हो गया, माइनस नौ हो गया। तो देखिए यहाँ पे आपके कितना मान है, माइनस नौ। तो अब चलिए देखिए माइनस नौ यहाँ पे दिया कहाँ पे है, ठीक है। अब यहाँ पे ऑप्शन को देख लीजिए, तो ऑप्शन में देखिए कि आपका माइनस नौ यहाँ पे भी है और माइनस नौ यहाँ पे है, तो इन दोनों में कौन सा सही जवाब होगा। तो देखिए इसके लिए एक चीज़ और ध्यान देना पड़ेगा, दो मान नहीं देता माइनस नौ देता तो आप डायरेक्ट लगा लेते हैं, लेकिन दो मान दिया तो यहाँ पे देखिए। अब देखिए एक चीज़ ध्यान दीजिएगा, जब वर्गमूल निकाला जाता है तो वर्गमूल हमेशा किसमें होता है, प्लस माइनस में होता है। एक चीज़ बस यही ध्यान देना है कि वर्गमूल जब भी निकाला जाता है तो ये प्लस माइनस में होता है। यहाँ पे क्या किए हैं आप कि एक ला प्लस लेके मान हल किए हैं तो ये आ गया नौ आ गया या माइनस नौ हो गया। अब क्या करना है यहाँ पे कि एक ला प्लस लिए हैं, अब यहाँ पे क्या करेंगे, छः का मान माइनस में ले लीजिए, क्या लेंगे, यानी एक ला प्लस लिए हैं अब माइनस में लेके चलिए, माइनस छः बराबर माइनस तीन माइनस वाई कर लीजिए। तो देखिए माइनस छः ये माइनस इधर आकर प्लस हो जाएगा, माइनस वाई हो जाएगा, छः में से तीन घटाइए माइनस तीन माइनस वाई, माइनस से माइनस कट जाएगा तो तीन, वाई का मान कितना आ गया तीन। तो वाई के दो मान आ गए, तो एक तो माइनस नौ हुआ, एक माइनस एक तीन है, यानी कि माइनस नौ कामा तीन इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो अब ये हम माइनस प्लस क्यों लिए हैं, तो आपको समझ में आ गया होगा कि इसका मान दो दिया है, माइनस और प्लस करके दो में दिया है, तो इसका सही जवाब क्या होगा, माइनस नौ कामा तीन, इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। ये पूरा ये देखिए आपको डिटेल में बताएं इसलिए समय लगा है, तो आप इस सवाल को जरूर ध्यान से देख के बोर्ड के एग्जाम में जाइएगा, ठीक है। अगला सवाल देखिए दूसरा नंबर का क्या है, संख्या एक सौ उनतीस बटा के एक सौ पच्चीस के दशमलव प्रसार में अंकों की संख्या होगी। यानी यहाँ पे देखिए अंकों की संख्या पूछा है, तो अब ये सवाल बहुत ज़्यादा सिंपल होता है। जब भी ऐसा सवाल पूछे तो आप ये मत कीजिएगा कि 125 का एक सौ उनतीस में भाग दीजिएगा और देखिएगा दशमलव प्रसार कितने अंक तक हो रहा है, ऐसा आपको काम नहीं करना। बस क्या करना कि यहाँ पे जो हर में रहेगा, यहाँ पे देखिए 125 से तो 125 का गुणनखंड कर लीजिए। देखिए पाँच दूना दस, पचास पच्चीस, पाँच हाँ पच्चीस और पाँच के पाँच, यानी पाँच गुणे पाँच गुणे पाँच, यानी देखिए पाँच गुणे पाँच गुणे पाँच इसको लिख सकते हैं, या पाँच पे तीन घात लिख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे पाँच पे जो तीन घात आ रहा है तो इतना ही दशमलव प्रसार होगा, जो यहाँ पे घात होगा इतने अंकों तक दशमलव का प्रसार होता है। यहाँ तीन घात आया तो दशमलव का प्रसार कितने अंक तक होगा, तीन अंक तक होगा। तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। तो इस प्रकार का सवाल जब भी आपसे पूछे तो आपको क्या करना है, सिर्फ हर का ही गुणनखंड कर लीजिएगा और पाँच देखिए पाँच पे कितना स्क्वायर मैक्सिमम आ रहा है तो वही आपको क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। अगला सवाल देखिए, देखिए इस सवाल को कैसे लगाएंगे आप, ठीक है। अब इस सवालों को लगाने के लिए बहुत सिंपल सिंपल तरीका होता है। देखिए यहाँ पे दिया है कि छब्बीस एक सौ छप्पन का लसा दिया है, एक सौ छप्पन तो मसा का मान होगा। अब देखिए मसा का मान ज्ञात करना है तो देखिए यहाँ पे का क्या होता है आपका कि फर्स्ट गुणे सेकंड, देखिए यहाँ पे समझिएगा पहली संख्या गुणे दूसरी संख्या बराबर आपका क्या होता है लसा गुणे मस, ये फार्मूला होता है, पहली संख्या गुणे दूसरी संख्या बराबर लसा गुणे मसा। तो पहली संख्या यहाँ पे कितना दिया है छब्बीस और दूसरी संख्या एक सौ छप्पन, लसा कितना दिया एक सौ छप्पन और मसा यहाँ पे देखिए आपसे पूछ रहा है तो मसा कितना हो जाएगा, देखिए यहाँ पे तो यहाँ मसा, ठीक है, तो देखिए यहाँ पे हो जाएगा छब्बीस गुणे एक सौ छप्पन, एक सौ छप्पन को पच्छांदे के लिए बटा में एक सौ छप्पन हो जाएगा, यहाँ पे हो गया मसा, ठीक है, यहाँ पे हो गया आपका मसा, एक सौ छप्पन से एक सौ छप्पन कट जाएगा, यहाँ पे आपका मसा कितना आया सिर्फ छब्बीस आ गया, ठीक है, इसका सही जवाब क्या हो जाएगा छब्बीस हो जाएगा। तो इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। अब चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। चौथा नंबर का सवाल देखिए, वह बड़ी से बड़ी संख्या जिससे दो सौ पैंतालीस एक हज़ार सैंतीस को विभाजित करने पर प्रत्येक दशा में शेषफल कितना बच रहा है, पाँच प्राप्त होगी। यहाँ आपसे बताना है कि इसका सही जवाब क्या होगा। यहाँ पे एक चीज़ ध्यान दीजिए कि जब सवाल में आपसे बड़ी से बड़ी संख्या पूछेगा तो वहाँ पे आपको मौसा निकालना होता है, लेकिन मौसा निकालने से पहले एक चीज़ ध्यान दीजिएगा कि यहाँ से दो सौ पैंतालीस और एक हज़ार सैंतीस को विभाजित कर रहे हैं तो प्रत्येक दशा में कितना शेषफल बच रहा है, तो पाँच। तो आप क्या करेंगे, पहले दो सौ पैंतालीस में से पाँच घटाएंगे तो कितना हो जाएगा, तो दो सौ चालीस होगा। और एक हज़ार सैंतीस में से क्या करेंगे, पाँच घटाएंगे तो घटाइए कितना, एक हज़ार बत्तीस हो जाएगा, ठीक है। अब इसका क्या निकालना है, मौसा ज्ञात करना है। अब इसका मौसा ज्ञात करने से देखिए आपको मौसा भी ज्ञात कर सकते हैं, या इसके अलावा क्या कर सकते हैं कि बाईस का भाग इसमें देखिए और दोनों में दीजिएगा, या तेईस का भाग दोनों में दीजिएगा, जिससे दोनों संख्या कट जाएगा वही आंसर हो जाएगा। देखिए यहाँ पे आपको डायरेक्ट बताना चाहे तो देखिए चौबीस का भाग इसमें देंगे तो चौबीस कट जाएगा, इसका मतलब इसका सही जवाब क्या होगा, सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ये तो था ट्रिक कि इस ट्रिक से आप लगा सकते हैं, लेकिन इसको जब विस्तार से लगाना होगा तो कैसे लगाएंगे, तो देखिए अब देखिए इसका आप क्या करते हैं, मसा निकालते हैं, आपको भाग विधि से मसा निकालना बताते हैं। तो देखिए क्या करेंगे, दो सौ चालीस का भाग देंगे एक हज़ार बत्तीस में, एक हज़ार बत्तीस में दीजिए, ठीक है। देखिए कितने बार में ये जा रहा है आपका, तो जाएगा चार बार में। देखिए चार शून्य शून्य, चार चौको सोलह, चार दूना का आठ एक नौ, नौ सौ साठ हुआ, घटाए दो हो जाएगा, तीन में से नहीं घटे बगल से हासिल लेंगे तेरह, तेरह में से छः घटा दीजिए सात हो जाएगा, और ये यहाँ पे कट जाएगा। अब बहत्तर का भाग दो सौ चालीस में दीजिए, अब देखिए कितने बार में जा रहा है, तीन बार में, तीन दूना के छः, तीन सात इक्कीस। अब घटाइए, देखिए यहाँ से क्या बचेगा, चार बचेगा, यहाँ से दो बच जाएगा, ठीक है। अब चौबीस का भाग बहत्तर में दीजिए, ठीक है, तो कितने बार में जाएगा, तीन बार में, तीन चौको बारह, तीन दूना छः एक सात, ये कट जाएगा। जिस लास्ट संख्या से कटता है वही इसका क्या हो जाता है, मसा हो जाता है, मसा। तो मसा कितना हुआ, चौबीस। और यहाँ पे क्या करना था, आपको मसा ही निकालना था, सबसे बड़ी संख्या निकालना था, सबसे बड़ी संख्या का मतलब मसा निकालना होता है। यहाँ पे देख लीजिए कि सबसे बड़ी संख्या, बड़ी से बड़ी संख्या कहता है तो मसा निकालना होता है, जो कि आपको आंसर सबसे पहले बताया था, ट्रिक से बताया था, ठीक है। चाहे आप ट्रिक से लगा लीजिए, चाहे आप विस्तार से लगा लीजिएगा, तो दोनों आपको विधि बता दिए हैं, ठीक है। इसी तरह प्रत्येक सवाल में आपको दोनों विधि बताते रहेंगे, बस आप लास्ट तक वीडियो को जरूर देखिए।
पांचवा नंबर देखिए, यदि समीकरण दो x square plus a x plus छः बराबर जीरो का एक मूल दो है तो ए का मान ज्ञात कीजिए। देखिए और ज़्यादा सिंपल सवाल होता है, तो जब भी इस प्रकार का सवाल पूछे तो एक मूल देने का मतलब ये यक्स का मान देता है कि यक्स का मान दो है तो ए का मान ज्ञात कीजिए। अब देखिए सवाल आपका है कि दो x square plus a x plus छः बराबर जीरो दिया है, तो यहाँ पे क्या करेंगे, यक्स के जगह कितना रखेंगे, दो रखेंगे। तो देखिए दो गुणे यक्स है, यक्स के जगह दो रखेंगे, देखिए यक्स के जगह कितना दिया है तो दो स्क्वायर, तो स्क्वायर कर लेंगे, प्लस ए गुणे यक्स के जगह दो है तो दो कर लीजिए, प्लस छः कर लीजिए बराबर जीरो। अब इसको हल कर लीजिए, देखिए दो, देखिए दो, दो का स्क्वायर करेंगे दो दूना के चार हो जाएगा, प्लस दो का ए में करेंगे दो ए हो जाएगा, प्लस छः बराबर जीरो। देखिए चार दूना के आठ प्लस दो ए प्लस छः बराबर जीरो। देखिए आठ और छः अंक जोड़ लीजिए तो आठ छः कितना हो जाएगा, चौदह होगा आपका, और प्लस दो ए बराबर कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। देखिए दो ए बराबर चौदह का पक्षांत का तो माइनस चौदह हो जाएगा यहाँ पे, यहाँ पे ए बराबर कितना हो जाएगा आपका, तो ए बराबर हो जाएगा माइनस चौदह बटा के दो हो जाएगा। देखिए दो सात चौदह, ए का मान कितना आया माइनस सात, यानी ए का मान आपका कितना आ गया, तो ए का मान माइनस सात आया है। जिस प्रकार से बताएं इसी तरह आप सवाल को लगाइएगा। चलिए ऑप्शन को देखते हैं कि ए बराबर माइनस सात कहाँ पे दिया है, तो ऑप्शन देखेंगे तो डी वाला आपका ऑप्शन क्या है, सही है। ठीक है, ये देखिए छठवां नंबर का सवाल आप लोगों को बहुत बार करा चुके हैं, यह ट्रिक्स लग जाता है, इसमें कोई आपको सवाल लगाने की जरूरत नहीं है। बस आप देखिए कि दो संख्याओं के योगफल और अंतर क्रमशः आठ और दो है तो संख्या ज्ञात कीजिए। देखिए योगफल कहाँ है, तो पर इन दोनों संख्याओं को जोड़ के देखिए, जैसे आठ और दो दस हो रहा है, तो पर जोड़ के देखिए किस किस संख्या का मान आपका दस आ रहा है। देखिए यहाँ पे जोड़ेंगे छः दो आठ होगा, तो ये तो आप नहीं, सॉरी दोस्तों, यहाँ पे देखिए योगफल का है ना कि यानी दो संख्या जैसे आठ दिया है मतलब दो दिया है, यहाँ पे मतलब दो संख्या की योग कितना आना चाहिए आठ, मतलब इसमें जोड़ के देखेंगे किस किन दो संख्याओं का योग आठ आ रहा है। देखिए छः दो आठ ये भी ऑप्शन हो सकता है, पाँच तीन आठ ये भी ऑप्शन हो सकता है, सात एक आठ ये भी ऑप्शन हो सकता है, एक और दो ये तो होगा नहीं, इसलिए आठ आ नहीं रहा है। अब देखिए अगले नंबर पे अब ये दोनों आ रहा है, लेकिन इसमें से देखिए कि जब दो संख्या को जोड़े तो आठ आना चाहिए, तो तीन का आ रहा है, लेकिन घटाने के बाद कितना अंतर मतलब होता है कि जब दो संख्या को घटाएंगे तो दो आना चाहिए। तो देखिए छः में से दो घटाएंगे तो आएगा नहीं दो, ये तो ऑप्शन हो नहीं सकता है। सात में से एक घटाएंगे तो दो नहीं आएगा, तो ये भी ऑप्शन नहीं होगा। तो अब देखिए पाँच में से तीन घटाएंगे दो आ जाएगा, इसका मतलब ये वाला सही जवाब हो जाएगा। तो ये ट्रिक है ना, इस ट्रिक से आप बोर्ड के एग्जाम में ऐसा सवाल पूछेगा तो आप इसी विधि से लगाइएगा, आपको पूरा विस्तार से लगाने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, अगला देखिए सातवां नंबर का सवाल कैसे लगेगा। समीकरण चार एक्स स्क्वायर माइनस बारह एक्स प्लस नौ बराबर जीरो के मूल होंगे, यानी इसके मूल क्या होंगे आपको मूल बताना है। देखिए मूल आप बताएंगे कैसे, बहुत सिंपल होता है इसको बताना, बस आप ध्यान दीजिए। ठीक है, देखिए इस प्रकार के जब भी सवाल आपसे पूछे ना, तो यहाँ पे देखिए ये क्या होता है, यक्स स्क्वायर के बगल में ए, ए का मान होता है, यक्स के बगल में बी का मान होता है, ये सी का मान होता है। बस इतना चीज़ ध्यान देना है। जब भी आपको मूल के बारे में पूछे तो आप हमेशा क्या कीजिएगा, b square minus four a c निकालिएगा। ठीक है, पहले इसको निकालिए फिर इसके बाद आपको बताते हैं। देखिए बी का मान माइनस बारह तो माइनस बारह का स्क्वायर कर लीजिए, माइनस चार गुणे ए का मान कितना है, चार है, और सी का मान कितना है, नौ है, ठीक है। देखिए बारह के स्क्वायर करेंगे एक सौ चौवालीस हो जाएगा। अब इसका गुणा कर लीजिए, देखिए चार चौक को सोलह, सोलह नमा एक सौ चौवालीस। अब देखिए एक सौ चौवालीस में से एक सौ चौवालीस घटाएंगे तो क्या हो जाएगा, जीरो आ जाएगा। देखिए अब इस सवाल में ध्यान दीजिएगा, जब भी आपका b square minus four a c का मान हल करने के बाद जीरो आता है, देखिए इसको हल किया जीरो, इसका मतलब होता है कि मूल समान होता है। क्या होता है, वास्तविक होता है, वास्तविक और मूल समान होता है या बराबर होता है, ठीक है, ये चीज़ होता है। इस चीज़ को बस आपको ध्यान देना था। अब देखिए सवाल में देखते हैं, वास्तविक और असमान ये वाला ऑप्शन नहीं होगा, वास्तविक नहीं है तो गलत, शून्य तो आ रहा है, लेकिन यहाँ पे एक समीकरण इतना के मूल होंगे, आपको मूल बताना तो वास्तविक होगा और क्या होगा, बराबर। तो इसका सही जवाब क्या होगा, सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि समीकरण चार एक्स स्क्वायर माइनस बारह एक्स प्लस नौ बराबर जीरो के मूल होंगे तो क्या होंगे, वास्तविक और बराबर आएंगे, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए अगला नंबर का आपका सवाल क्या है, देखिए आपका सवाल कह रहा है कि दो बिंदुओं दो कामा तीन और चार कामा एक के बीच की दूरी होगी। अब देखिए इस सवाल को आपको ट्रिक्स भी बताएंगे, बहुविकल्पी प्रश्न आप लगाएंगे कैसे। तो देखिए आपको बहुविकल्पी प्रश्न लगाना रहेगा बोर्ड के एग्जाम में तो बहुत सिंपल तरीका से होता है। क्या करना है देखिए आप इसको लगा, पहले चलिए विस्तार से बताते हैं तब ट्रिक बताएंगे। पहले विस्तार से देखिए, ये एक्स वन का मान है, ये वाई वन का मान है, ये एक्स टू का मान है, ये वाई टू का मान है। जब भी बीच की दूरी पूछेगा तो दो बिंदु के बीच की दूरी का फार्मूला आप लोगों को क्या बताए थे, रूट में x one minus x two का whole square plus y one minus y two का होल स्क्वायर। पर देख लीजिए, फिर इसके बाद ट्रिक से बता देंगे ना कि कम स्टेप में कैसे लगा सकते हैं। एक्स वन का मान माइनस दो, एक्स टू अरे दो है ना, दो रखिए, माइनस एक्स टू का मान चार है तो चार कीजिए, स्क्वायर कर लीजिए। वाई वन का मान कितना है, तीन है, वाई टू का मान माइनस एक है तो स्क्वायर कर लीजिए, ठीक है। अब देखिए यहाँ से क्या करेंगे कि चार में से दो गया, माइनस दो का स्क्वायर हो जाएगा, तीन में से एक गया दो, दो का स्क्वायर कर लीजिए। अब यहाँ पे देखिए क्या करेंगे, माइनस दो का स्क्वायर चार हो जाएगा, यहाँ पे दो का स्क्वायर चार हो जाएगा, इसका मतलब रूट में कितना हो जाएगा, चार चार आठ हो जाएगा। अब यहाँ पे आठ को यदि गुणनखंड करेंगे, यानी आठ का गुणनखंड करें, देखिए दो से कटेगा चार बार में, फिर दो से कटाएंगे दो बार में, फिर दो से एक बार में। इसका मतलब हम आठ को कितना लिख सकते हैं, इस आठ को दो गुणे दो गुणे दो लिख सकते हैं। देखिए जिसका जोड़ा बनेगा वो बाहर हो जाएगा, यानी ये दो बाहर हो गए, रूट में कितना हो जाएगा, सिर्फ दो होगा, यानी दो कड़ी में दो होगा। ऑप्शन देखिए दो कड़ी में दो, तो सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए जो ट्रिक वाली बात कर रहे थे, बट ट्रिक में क्या करते हैं, बस स्टेप गायब कर सकते थे। इस तरह जब भी आपको दो दो बिंदु देके दूरी पूछेगा तो इस तरह रूट कीजिएगा, और जो अंक देगा तो पहली वाले अंक में से इसमें से पहला घटाएंगे, यानी दो में से चार घटाएंगे तो कितना हो जाएगा, दो में से चार घटाएंगे तो माइनस दो हो जाएगा, तो स्क्वायर कर लीजिए, प्लस तीन में से घटाए कितना होगा, दो का स्क्वायर कर लीजिए। बस यहाँ पर देखिए दो दूना के चार और दो दूना के चार हो जाएगा, और रूट में कितना हो जाएगा, आठ हो जाएगा। अब इसको आप निकाल लीजिए तो कितना होगा, दो करोड़ में दो हो जाएगा। यह था ट्रिक, यानी जिसको लॉन्ग विधि आता होगा तो वह ट्रिक अपना खुद बना सकता है ना, यानी स्टेप आप सिर्फ गायब कर सकते हैं। और बहुविकल्पी प्रश्न हल करना रहेगा तो आप बोर्ड के एग्जाम में ट्रिक से हल करने का प्रयास कीजिएगा, जिससे आपका समय बचेगा, ठीक है।
चलिए अब अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए अगला नंबर का आपका सवाल क्या है और इसे कैसे लगाएंगे। नौ नंबर का देखिए, समीकरण तीन एक्स स्क्वायर माइनस दो एक्स प्लस एक बटा के तीन बराबर जीरो की विविक्तकर होगा, यानी विविक्तकर ज्ञात करना है। तो विविक्तिकर बराबर क्या होता है कि देखिए यहाँ पे विविक्तिकर लिख देते हैं, विविक्तकर, ठीक। विविक्तिकर को किससे दिखाते हैं, डी बराबर क्या होता है, B square minus four A C होता है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए कि ये एक्स स्क्वायर के बगल में क्या होता है, ए का मान होता है, ये बी का मान होता है, ये पूरा मान किसका होता है, सी का मान हो जाता है, ठीक है। अब यहाँ पे मान रख के हल कर लेते हैं। चलिए यहाँ पे देखिए डी बराबर बी की जगह कितना रखेंगे, माइनस दो माइनस दो का स्क्वायर कर लीजिए, माइनस है चार गुणे ए का मान कितना है, तीन है तो तीन कर लीजिए, और सी का मान कितना एक बटा के तीन है तो एक बटा के तीन कर लीजिए। अब इसे हल कर लीजिए, देखिए माइनस दो का स्क्वायर करेंगे कितना होगा, चार हो जाएगा, माइनस देखिए तीन से तीन कट जाएगा और चार के गुणा एक में करेंगे चार हो जाएगा, चार में से चार घटाएंगे जीरो हो जाएगा। कितना आया आपका मान, जीरो। चलिए ऑप्शन देखते हैं, ऑप्शन देखेंगे तो डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। पता है इस सवाल को लगाने में कितना समय लगेगा आपको, तो जब भी व्यक्त कर पूछेगा तो बस ये फार्मूला याद रखिएगा, ठीक है। आपके सामने देखिए अगला नंबर का सवाल है दस नंबर का, और देखिए इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे ये भी आपको बहुविकल्पीय पूछता है और बहुत सिंपल सवाल होता है, ठीक है। दिए गए चित्र में त्रिभुज ए बी सी यानी ए बी सी आधार बी सी के समांतर डी ई रेखाखंड खींचा गया है। यदि डी बी का मान कितना है, अब देखिए डी बी लिखा गया, डी बी है कितना है सात दशमलव दो, देखिए यहाँ सात दशमलव दो ये हुआ। ए ई का मान कितना है, ए ई का मतलब ये हुआ एक दशमलव आठ हुआ। ई सी का मान यानी ई सी का मान ये हुआ पाँच दशमलव चार। तो ए डी का मान पूछ रहे हैं, इसका मान पूछ रहा है। देखिए जब ये रेखा जब होता है इस रेखा के समांतर होता है, थेल्स प्रमेय के अनुसार इसके भुजाओं का अनुपात क्या होता है, बराबर होता है। बस इतना चीज़ आप जानते रहिए। यहाँ पे क्या हो जाएगा, देखिए ए डी बटा के यानी ए डी बटा क्या हो जाएगा, डी बी होगा बराबर ए ई बटा के क्या होगा आपका, यानी इस भुजा को लेके इस भुजा के अनुपात में यानी ई सी होगा। अब यहाँ पे बस मान रख दीजिए, ए डी का मान पूछ रहा है तो ए डी रहने दीजिए, डी बी का मान कितना है सात दशमलव दो है, देखिए डी बी का मान सात दशमलव दो है तो रख लीजिए। ए ई का मान कितना एक दशमलव आठ है, ई सी का मान कितना है पाँच दशमलव चार है। आपको ए डी का मान ज्ञात करना, तिर्यक गुणा कर लीजिए। देखिए ए डी बराबर क्या होगा, देखिए एक दशमलव आठ बटा के पाँच दशमलव चार, इसका गुणा तिर्यक कर लीजिए, इधर कर लेंगे सात दशमलव दो, सात दशमलव दो हो गया। अब इसको हल कर लीजिए, देखिए कैसे करेंगे। अब देखिए ये कितना से कट रहा है, देखिए अट्ठारह के अट्ठारह, अठारह तिया चौवन, देखिए अट्ठारह के अट्ठारह, अठारह, अठारह तिया चौवन हो गया। एक अंक पे दशमलव, एक अंक पे दशमलव से दशमलव का दशमलव काम खत्म हो जाता है, ठीक है। अब देखिए तीन का भाग दे दीजिए, तीन के तीन, देखिए तीन दूना के छः, तीन चौको बारह, एक अंक पे दशमलव तो यहाँ पे एक अंक पे दशमलव रहने दीजिएगा। देखिए यहाँ का दशमलव इसलिए हट गया है कि एक अंक पे दशमलव यहाँ पे भी है, एक अंक पे दशमलव यहाँ पे भी है, तो दशमलव से दशमलव जब एक एक अंक पर आता है तो हट जाता है, ठीक है। और यहाँ पे दशमलव अब हटेगा नहीं, इसलिए कि इसके नीचे कोई अंक नहीं है, तो इसका मतलब कितना आया सो दो दशमलव चार। तो इस प्रकार से आप सवाल को लगाइएगा। देखिए इसका सही जवाब क्या होगा, सी वाला ऑप्शन सही होगा, दो दशमलव चार। तो जैसे समझाएं इसी प्रकार से सवाल आपके बोर्ड के एग्जाम में देखिएगा, सेम टू सेम क्वेश्चन मिलेगा। और जिस तरह यदि समझाएं, यदि आप समझे रहेंगे तो आप हंड्रेड परसेंटेज गारंटी देते हैं कि आप सिर्फ सवाल को देख के कुछ समय में, कुछ सेकंडों में सवालों को हल कर लेंगे। ठीक है, देखिए आपको समझा रहे हैं तो हो सकता है समय लग रहा है, लेकिन आप जब समझ लेंगे, प्रश्नों को हल करेंगे तो कम से कम समय में हल कर लेंगे। ठीक है, ग्यारह नंबर का देखिए कि दो समरूप त्रिभुजों की ऊंचाइयां क्रमशः तीन सेंटीमीटर चार सेंटीमीटर है, त्रिभुज के क्षेत्रफलों का अनुपात होगा। तो देखिए यहाँ पे जब आपका ऊंचाई दे, भुजा दे और क्षेत्रफलों का अनुपात पूछे तो आपको कोई फार्मूला नहीं लगाना, जैसे बता रहा हूँ वैसे कीजिएगा। देखिए तीन का स्क्वायर कीजिएगा तो कितना हो जाएगा, नौ हो जाएगा। जब क्षेत्रफल पूछेगा तभी ये लगाना है ना। तीन का स्क्वायर नौ हो जाएगा, चार का स्क्वायर चार चौको सोलह हो जाएगा। यहाँ पे अनुपात है तो अनुपात का चिन्ह लगा लीजिए। अब देखिए नौ अनुपात सोलह कहाँ पे दिया है, तो नौ अनुपात सोलह यहाँ पे दिया है, तो इसका सही जवाब क्या होगा, ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए कितना समय लगा है, ठीक है। देखिए जब भी आपका जो त्रिभुज दे और वो दोनों त्रिभुज समरूप रहे और इसमें ऊंचाई दे दे या भुजा दे दे कि ये भुजा है तो इसके क्षेत्रफलों का अनुपात ज्ञात कीजिए, तो सिर्फ इसका स्क्वायर करके अनुपात के बीच में चिन्ह लगा दीजिएगा, वही आंसर आपका हो जाएगा। ठीक है, कितना सिंपल तरीका से सवाल बताएं आप लोगों को। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए आपका अगला नंबर का जो बारह नंबर का सवाल है कि चित्र में त्रिज्यखंड ओ ए बी का क्षेत्रफल होगा, यानी क्षेत्रफल यहाँ पे पूछ रहा है, यानी कि यहाँ पे क्या दिया, त्रिज्यखंड। अब त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल का फार्मूला क्या होता है, ठीक है, देखिए यहाँ पे ओ ए बी त्रिज्यखंड, त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल, देखिए ये क्या है आपका क्षेत्रफल है। फार्मूला आपका होता है क्या कि थीटा बटा के तीन सौ साठ गुणे पाई आर स्क्वायर, ये फार्मूला होता है। ठीक है, अब यहाँ पे क्या करना है, अगर थीटा का मान कितना दिया है तो तीस, देखिए ये थीटा का मान होता है ना, तीस अंश दिया है तो तीस अंश रखिए, अपान तीन सौ साठ गुणे पाई का मान कितना रखेंगे, बाईस बटा के सात, चलिए रख लेते हैं। आर का मान कितना दिया है, ये देखिए ओ भी क्या है, आर है तो चार का स्क्वायर कर लीजिए। अब इसी को हल कीजिए, देखिए जीरो से जीरो कटेगा, तीन के एम तीन, तीन के एम तीन, तीन दोनों के छः, यानी कुल मिला के एक बटा के बारह यहाँ से बचेगा। यहाँ बाईस बटा के सात हुआ, यहाँ चार का स्क्वायर कितना हो जाएगा, तो देखिए चार गुणे चार लिख सकते हैं। ठीक है, क्योंकि लिखना अभी समझ में आ जाएगा। देखिए चार के एम चार, चार तीन बारह, कट गया ना। अब क्या करेंगे, गुणा कर लेंगे और भाग दे लेंगे। देखिए चार का गुणा बाईस में करें, चार दूना के आठ, चार दूना के आठ और सात थ्री के इक्कीस। अब यानी कि इक्कीस का भाग अट्ठासी में दीजिए, देखिए कितने बार में जाएगा। देखिए यहाँ पे अब ऑप्शन देखें चार है, चार है, चार है, चार है, मतलब है ना। तो अब क्या करेंगे, इक्कीस का भाग दे लीजिए। चलिए अब देते हैं अट्ठासी में भाग।
ठीक है। तो पहले मतलब चार बार जाएगा, चार एक चार, चार दूना आठ हो जाएगा, ये घटेगा चार बचेगा ये। अब यहाँ पे दशमलव लगा, ये जीरो हो जाएगा। अब कितने बार जाएगा, तो देखिए अब आपका एक बार जाएगा तो कितना हो जाएगा, इक्कीस आ जाएगा। अब देखिए पूरा अब इसके आगे मत लगाइए, बस ऑप्शन मिलेगा। देखिए ये चार है तो चार दशमलव तो है ना, ये वाला ऑप्शन हो नहीं सकता है। चार दशमलव एक देखिए यहाँ पे दिया था चार दशमलव एक, तो इसका मतलब सही जवाब ये वाला होगा। चार दशमलव नौ दिया था जो कि आपका आ रहा है कितना, चार दशमलव एक, इसका मतलब ये वाला जवाब हो नहीं सकता, और ये पाँच तो हो ही नहीं सकता, ये तद में कट गया। तो ऑप्शन कौन सा सही होगा, चार दशमलव एक नौ। तो इस प्रकार का सवाल आपको लगाना रहता है, ठीक है। जैसे समझा रहे हैं इसी तरह बोर्ड के एग्जाम में लगाइएगा, कम से कम समय में आप सवालों को लगा लेंगे, ठीक है। अब देखिए आपके सामने अगला नंबर का सवाल आता है और इसको कैसे लगाएंगे बस देखते रहिए। तेरह नंबर का सवाल, दो टेन स्क्वायर, तो पहले इस सवाल को यहाँ पे लगाइए, लिखिएगा टू टेन स्क्वायर पैंतालीस अंश प्लस कास स्क्वायर तीस अंश माइनस साइन स्क्वायर साठ अंश, और इसका मान ज्ञात करना है। तो मान ज्ञात करने के लिए बस इसको हल कैसे करेंगे, देखिए दो गुणे टेन स्क्वायर पैंतालीस अंश, टेन पैंतालीस अंश का मान कितना होता है, टेन पैंतालीस अंश का मान यहाँ पे स्क्वायर है तो स्क्वायर कर लेंगे, ठीक है। इसी तरह कास तीस अंश का मान कितना होता है, तो कास तीस अंश का मान होता है कड़ी में तीन बटा के दो का स्क्वायर हो जाता है, ठीक है। माइनस साइन साठ अंश का मान कितना होता है, साइन साठ अंश का मान कड़ी में तीन बटा के दो हो जाता है, स्क्वायर है। अब यहाँ पे ध्यान दीजिए, देखिए ये प्लस में है या माइनस में है, तो ये डायरेक्ट इसी तरह आप काट सकते हैं। देखिए ये स्क्वायर में ये स्क्वायर, चलिए देखिए दो गुणे एक का स्क्वायर करेंगे एक, ये कड़ी तीन का स्क्वायर करेंगे तीन होगा, और दो का स्क्वायर करेंगे चार हो जाएगा, माइनस कड़ी तीन का करेंगे तीन, दो का स्क्वायर करेंगे चार। देखिए इसमें से इसको घटाएंगे तो ये कट जाएगा ना, और दो एक ये दो हो जाएगा। देखिए कितना सिंपल तरीका से आप इस सवाल को लगाए हैं, ठीक है। तो जैसे समझाएं इसी तरह लगाइएगा। देखिए दो आया है तो इसका सही जवाब क्या होगा, सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। चौदह नंबर का सवाल देखिए, कास स्क्वायर सड़सठ अंश माइनस साइन स्क्वायर तेईस अंश का मान होगा। इस सवाल को तो लगाने की जरूरत भी नहीं। देखिए इस सवाल को ट्रिक से बताएं, आप क्या कीजिएगा, सड़सठ और तेईस को जोड़ के देखिएगा, यदि इसका मान नब्बे अंश रहेगा, और जोड़ के देख लीजिए नब्बे अंश आ भी रहा है, जब ये नब्बे अंश आएगा तो इसका डायरेक्ट आंसर क्या होता है कि जीरो होगा। क्यों होगा कि इसको जब आप परिवर्तित करेंगे तो इसका मान साइन के रूप में बदलेंगे तो एक दूसरे के बराबर हो जाता है, ये इससे कट जाता है, तो इसको डायरेक्ट आंसर क्या लगाएंगे, जीरो आएगा। तो इस प्रकार का सवाल जब भी आपको यहाँ पे स्क्वायर करके कहे और यहाँ पे दे दे सड़सठ दे दिया तेईस, यानी कोई भी अंश रहेगा, लेकिन इसको जोड़ने के बाद, इन दोनों कोणों को जोड़ने के बाद नब्बे अंश आना चाहिए। यदि नब्बे अंश आएगा तो उसका मान क्या होता है, हमेशा जीरो होगा। लेकिन यहीं पे एक ट्रिक और समझ लीजिए, यही माइनस के जगह पे यदि सवाल में आपका प्लस रहेगा, यानी कि इस प्रकार से सवाल आपसे पूछ दे, ठीक है, यानी सवाल आपसे इस प्रकार से पूछे, कास स्क्वायर सड़सठ अंश, इस माइनस के जगह सिर्फ प्लस कर दे और साइन स्क्वायर कितना कर दे, तेईस अंश कर दे, और पूछे कि इसका जवाब कितना होगा, तो इन दोनों कोणों को जोड़िएगा, यदि नब्बे अंश आएगा और यहाँ बीच में यदि आपका प्लस रहेगा, क्या रहे, प्लस रहे, इसका मान हमेशा एक होता है। ट्रिक है ये, आप लगा दीजिएगा। तो इसका सही जवाब क्या होगा, जीरो अंश लगाइएगा, ठीक है। दोनों बता दिए आपसे, बस दो ही प्रकार का इसमें सवाल पूछता है जो बताएं आपको।
अगला नंबर का सवाल देखिए देखिए इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे, ठीक है। पंद्रह नंबर का देखिए कि किसी त्रिभुज ए बी सी में कोण सी बराबर नब्बे अंश और टेन ए बराबर एक बटा के कड़ी तीन, तो निम्नलिखित का मान होगा, यानी यहाँ पे निम्नलिखित का मान होगा अब पूछ रहा है। देखिए आपको इसका लांग विधि पहले बता चुके हैं, यदि आप उस वीडियो को नहीं देखे हैं तो आप जाके देख लीजिएगा। यहाँ पे आपको साठ विधि बताते हैं, कम स्टेप में इस सवाल को आप लगा सकते हैं। देखिए क्या है कि पहले टेन ए का मान कितना है, टेन ए बराबर एक बटा के रूट तीन दिया है, हो गया। अब यहाँ पे क्या करेंगे कि टेन ए का मान बताइए कितना होगा, अंश के रूप में कितना मान हो सकता है। तो टेन ए का मान होगा टेन तीस अंश का मान होता है, कितना का मान होता है टेन तीस अंश का। तो टेन से टेन हट जाएगा तो ए बराबर कितना हो जाएगा, तीस अंश हो जाएगा। तो ए का मान हुआ तीस अंश। अब देखिए एक समकोण त्रिभुज बनाते हैं, इस तरह समकोण त्रिभुज बनाएंगे। देखिए यहाँ पे आप नाम दे दीजिए, यहाँ पे सी दिया है नब्बे अंश तो सी यहाँ पे ले लीजिए। यहाँ पे बताइए कि नब्बे अंश हो गया, ठीक है। यहाँ पे ले लीजिए ए और यहाँ पे ले लीजिए बी ले लीजिए। यहाँ पे बताइए कि ए का मान कितना है, तीस अंश। ये बहुविकल्पी प्रश्नों में अप्ला अप्लाई कीजिएगा, ठीक है, बहुत कम समय में लगा लेंगे। देखिए आपको समझा रहे हैं तो समय लग रहा है, लेकिन आप जब इस ट्रिक को समझ जाएंगे तो कम समय में लगाएंगे। अब देखिए यहाँ पे कोण बी का मान कितना होगा, तो कोण बी का मान देखिए आप आसानी से निकाल सकते हैं, नब्बे और तीन, मतलब त्रिभुज के तीनों अंतों कोणों का योग कितना होता है, एक सौ अस्सी होता है। तीन दोनों कोणों को जोड़ के घटा लीजिए तो नौ तीन बारह, एक सौ बीस अंश घटा लीजिए, कितना आ जाएगा, साठ अंश आ जाएगा। तो इसका मतलब कोण बी आया साठ अंश, हो गया ना। अब देखिए यहाँ पे देखिए अब बहुत और सिंपल तरीका से आपको बता देते हैं, sine A into cos B plus cos A into sine B. अब देखिए फार्मूला होता है sine A plus sine A into cos B plus cos A into sine B, ये होता है formula sine A plus B का। क्या होता है, साइन ए प्लस बी का। अब यहाँ पे बस मान रख लीजिए साइन, देखिए यहाँ पे मान रखिए साइन ए का मान कितना है आपका, तो ए का मान तीस है तो तीस रखिए, और बी का मान कितना है साठ है तो साठ कर लीजिए। तो साइन कितना हो गया आपका नब्बे अंश हुआ, और साइन नब्बे अंश का मान एक होता है, तो आंसर कितना आया आपका एक, ठीक है। देख लीजिए कितना आपका आंसर आया एक। इसका सही जवाब क्या होगा, सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। इसके अलावा यदि लांग विधि आपको पढ़ना है तो लांग विधि इसके पहले आपको पढ़ा चुके हैं इस सवाल को लांग विधि से। यहाँ पे आप सभी को सात ट्रिक से बताए हैं कि आप बोर्ड के एग्जाम में, इसलिए कि आपको मिलना एक ही है, चाहे लांग विधि से लगाइए चाहे सात ट्रिक से लगाइए, आपको मिलेगा एक ही नंबर। ये नहीं है कि आपका लांग विधि से लगाएंगे तो इसमें दो नंबर मिल जाएगा, ऐसा कुछ नहीं होता है। जितना नंबर का प्रश्न रहता है उतना ही मिलता है। इसीलिए आपको दोनों विधि बता दी, एक लांग विधि पहले बता चुके हैं, यहाँ पे आपको सात ट्रिक से बताएं कि इस सवाल को आप कैसे लगा सकते हैं। सात ट्रिक से यदि आप लगाते हैं बोर्ड के एग्जाम में पाँच से दस सेकंड में इस सवाल को लगा सकते हैं, ठीक है। समझाते समय समय लगता है, लेकिन आप समझ जाएंगे तो बहुत कम समय में सवाल को लगा सकते हैं। चलिए अब अगले नंबर के देखिए, सवाल सोलह नंबर का है आपके सामने, और सोलह नंबर का देखिए सवाल आप कैसे लगाएंगे, यहाँ पे ध्यान दीजिए। यहाँ पे क्या ज्ञात करना है, माध्य ज्ञात करना है, बस इतना जानते रहिए कि ज्ञात क्या करना है। अब देखिए इस प्रकार से जब वर्ग अंतराल दे दिया, बारंबारता दे दिया, तो इसमें एक स्टेप सिर्फ आपको बढ़ाना पड़ेगा। देखिए यहीं पे सवाल को लगा देते हैं ना, आपको अलग से लगाने की जरूरत नहीं, यहीं पे बहुविकल्पी पूछा तो बता देते हैं। देखिए यहाँ पे एक तो यहाँ पे ज्ञात करेंगे वर्ग अंतराल, क्या ज्ञात करेंगे यहाँ पे, मतलब मध्य बिंदु ज्ञात करेंगे। मध्य बिंदु, मध्य बिंदु का मतलब होता है कि यहाँ पे यक्स का मान ज्ञात करेंगे। यक्स का मान होता है L one plus L two बटा के दो होता है। एल वन एल टू क्या होता है, देखिए ये इधर का मान एल वन होता है, इधर का मान एल टू होता है, मतलब इन दोनों को जोड़ के भाग देंगे, यानी कि जीरो प्लस दस बटा के दो का भाग दे लीजिए कितना हो जाएगा, दस बटा के दो कितना, पाँच आया ना। सिर्फ एक ही बार निकालेगा, बार बार मत निकालिएगा। अब देखिए इसके बीच में अंतर कितना है, तो देखिए इसके बीच में दस का अंतर, इसके बीच में दस, इसके बीच दस, मैंने सबके बीच में वर्ग अंतराल जो दिया दस, तो एक बार निकालेंगे तो दस पाँच आया ना, पाँच में क्या करेंगे, जितना वर्ग अंतराल अंतराल है सभी को जोड़ते चले जाएंगे, तो पाँच है तो पाँच में दस जोड़ेंगे तो पंद्रह होगा, पंद्रह में दस जोड़ेंगे तो पच्चीस हो जाएगा, पच्चीस में दस जोड़ेंगे पैंतीस हो जाएगा, पैंतीस में दस जोड़ेंगे पैंतालीस हो जाएगा, ठीक है। अब अगला स्टेप में क्या करना रहता है कि एफ गुणे एक्स ज्ञात करना रहता है। एक्स का मान तो पता चलेगा कि एक्स का मान, एफ का मान क्या होगा, ये बारंबारता जो होता है एफ का मान होता है, यानी तीन का गुणा पाँच में करेंगे तो देखिए तीन पाँच है पंद्रह हो जाएगा, हो गया ना, और छः का गुणा तो पंद्रह छः का नब्बे हो जाएगा, आठ का गुणा पंद्रह आठ है दो सौ हो जाएगा, ठीक है। और पाँच की गुणा पैंतीस में करेंगे देखिए पचास पच्चीस पाँच, देखिए पचास पच्चीस हो गया, पाँच ते पंद्रह दो सत्रह हो गया, तीन के गुणा पैंतालीस में करेंगे तीन पचे पंद्रह होगा, तीन चौके बारह है तेरह हो गया। अगला स्टेप में क्या किया जाता है कि देखिए यहीं पे समझा रहे हैं, यहीं पे समझ लीजिए आप लोग। देखिए यहाँ से क्या करते हैं, सिग्मा एफ ज्ञात करते हैं। सिग्मा एफ का मतलब इन सभी का योग जोड़ लीजिए। देखिए छः तीन नौ, नौ आठ सत्रह, सत्रह और सत्रह पाँच बाईस, बाईस तीन बाईस तीन पच्चीस, कितना हुआ पच्चीस हो गया। जोड़ लीजिएगा आप, देखिए पाँच तीन आठ आठ सोलह, सोलह और नौ छः नौ पच्चीस, ठीक है। अब यहाँ पे सिग्मा एफ एक्स ज्ञात करेंगे। देखिए यहाँ पे जगह नहीं है, हम सिग्मा एफ एक्स यहाँ पे लिख लेते हैं। सिग्मा एफ एक्स का मतलब क्या होता है, इन सभी का योग। देखिए जोड़ लीजिए पाँच पाँच दस पाँच तीन पंद्रह होगा, हासिल एक लग जाएगा। देखिए नौ एक दस, दस और सत्रह, सत्रह दस बीस, बीस एक इक्कीस हो गया, हासिल दो हो गया। देखिए दो एक तीन, तीन एक चार, चार दो छः, छः सौ पंद्रह हुआ। आपको माध्य ज्ञात करना है तो देखिए माध्य बराबर होता है, फार्मूला क्या होता है, सिग्मा एफ एक्स बटा के सिग्मा एफ होता है। ये आपका आता है कम से कम चार नंबर में सवाल, लेकिन आपको यहाँ पे दे दिया एक नंबर में तो आपको लगाना ही पड़ेगा, लेकिन ये आपके बोर्ड के एग्जाम में चार नंबर का आता है और ये भी आपके बोर्ड के एग्जाम में ऐसे पूछा है सब सवाल, ठीक है। तो इस सवाल को आपको पूरा लांग विधि से बता रहे हैं। देखिए सिग्मा एफ एक्स का मान कितना दिया है, तो सिग्मा एफ एक्स का मान छः सौ पंद्रह अपान ये पच्चीस है। अब इसी को हल करना है, अब जितना जल्दी भाग लेंगे उतना आपके लिए सिंपल हो जाएगा। तो चलिए पहले कटाते हैं। देखिए पचास पच्चीस, इसको पाँच से कटे, पाँच के पाँच, पाँच दूना के दस, पचास देखिए पाँच के ये पाँच ग्यारह हो गया, पाँच दुना के दस और पाँच ते पंद्रह, कितना होगा? एक सौ तेईस बटा के पाँच होगा। अब पाँच का भाग दे लीजिए एक सौ तेईस में, देखिए पाँच दुना के दस और तेईस हो गया, पाँच चौक को बीस, ठीक है, पाँच छः का तीस, यानी चौबीस दशमलव छः। अब चौबीस दशमलव छः देखिए ऑप्शन में कहाँ पे है, तो ये वाला ऑप्शन में ये ऑप्शन है, ठीक है। ये सवाल तो आपको बोर्ड के एग्जाम में चार चार नंबर में पूछना चाहिए, लेकिन यहाँ पे एक नंबर में दे दिया है तो आपको इस विधि से लगाना पड़ेगा, ठीक है। आपके सामने देखिए सत्रह नंबर का सवाल क्या है कि यदि एक वृत्त का परिमाप और एक वर्ग के परिमाप के बराबर है तो इनके क्षेत्रफलों का अनुपात पूछ रहा है कि क्षेत्रफलों का अनुपात क्या होगा। अब देखिए इस सवाल को कैसे लगाएंगे। वृत्त है, देखिए ये वृत्त है और ये वर्ग है, इसका परिमाप जो है आपस में बराबर है। देखिए वृत्त का परिमाप क्या होता है तो टू पाई आर होता है। वर्ग का परिमाप क्या होता है, फार्मूला फोर ए होता है, ए मतलब भुजा है, ठीक है। अब उनके क्षेत्रफलों का अनुपात पूछा है तो पहले देखिए क्या करना है कि उनके क्षेत्रफल का अनुपात, मतलब यहाँ पे वृत्त, वृत्त का क्षेत्रफल, वृत्त का क्षेत्रफल, वृत्त का क्षेत्रफल बटा के वर्ग का क्षेत्रफल, वर्ग का क्षेत्रफल, क्षेत्रफल, ठीक है। अब देखिए वृत्त का क्षेत्रफल का फार्मूला होता है पाई आर स्क्वायर, वर्ग का क्षेत्रफल का फार्मूला क्या होता है तो टू भुजा का स्क्वायर, मतलब ए का स्क्वायर होता है, ये होता है फार्मूला। मतलब वृत्त का क्षेत्रफल का फार्मूला ये और वर्ग का क्षेत्रफल का फार्मूला ये होता है। अब क्या करेंगे, बस ध्यान दीजिए, यहाँ से क्या कीजिए कि यहाँ से ए का मान निकाल के बस यहाँ पे रख लीजिए। देखिए ए का मान निकलेगा कैसे, देखिए यहाँ पर टू पाई आर होगा और ए निकालने के लिए बटा के चार पक्षांतर कर लीजिए, ये हो गया ए। देखिए दो एक दो, दो दूना के चार हो गया, यहाँ से होगा पाई आर बटा के कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा, पाई आर बटा के दो होगा ना, तो दो हो जाएगा। तो ये ए का मान आया, ये क्या आया आपका, ए का मान आ गया, ठीक है। अब क्या करेंगे, यहाँ पे जो फार्मूला है उसी फार्मूला बस रखेंगे। चलिए फार्मूला के यहाँ पे लिख लेते हैं। देखिए पाई आर स्क्वायर अपान, अब यहाँ पे क्या करेंगे कि जहाँ ए लिखा है वहाँ पे क्या लिखेंगे, पाई आर बटा के दो का स्क्वायर कर लीजिए। अब इसी को बस हल कर लीजिए, जितना जल्दी हल कर लेंगे उतना जल्दी आपका आंसर आ जाएगा। देखिए ये क्या है, पाई आर स्क्वायर, ये देखिए आपको क्या हो जाएगा कि पाई का स्क्वायर करेंगे तो पाई स्क्वायर गुणे आर स्क्वायर और दो का स्क्वायर दो दूना के चार हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पे जब बटा के बटा रहता है तो ये भिन्न पलट जाता है, यानी पाई आर स्क्वायर गुणे चार ऊपर चला जाएगा, ये पाई स्क्वायर और गुणे आर स्क्वायर नीचे हो जाएगा। देखिए आर स्क्वायर से आर स्क्वायर कट जाएगा, यहाँ से देखिए आपका क्या होगा, एक पाई से एक पाई कट जाएगा, यहाँ पे एक पाई बचा, यानी कि चार बटा के कितना हो जाएगा, सिर्फ पाई बचेगा, यानी एक दो को पाई था तो एक पाई कट गया। अब क्या करेंगे, चार पाई का मान बाईस बटा के सात रख लीजिए, और देखिए फिर बटा के बटा हो गया तो पलट दीजिएगा भिन्न। तो यहाँ पे क्या करेंगे कि चार गुणे ये सात बटा कितना हो जाएगा, बाईस हो जाएगा, और गुणा करके बस भाग ले लीजिए, चार सत्ते अट्ठाईस और बटा के बाईस कटा लीजिए। देखिए कितना बार में, दो एक दो, दो चौको आठ, ग्यारह बार में, यानी कि चौदह बटा के ग्यारह। अब भाग दे लीजिए तो कितना आ गया, ग्यारह का भाग चलिए देते हैं, चौदह में। देखिए ग्यारह के ग्यारह होगा, तीन हो जाएगा, दशमलव लगेगा, जीरो हो जाएगा। तो देखिए ग्यारह दूना के बाईस, तो देखिए एक दशमलव दो कहीं दिया है कि नहीं दिया है, ऑप्शन में चलिए देखते हैं हम। अच्छा उनके क्षेत्रफलों का अनुपात पूछा है, यहाँ ध्यान दीजिए उनके क्षेत्रफलों का अनुपात पूछा है तो भाग देने की जरूरत है नहीं आपको। तो कितना हो जाएगा, चौदह अनुपात ग्यारह हो जाएगा। चलिए चौदह अनुपात ग्यारह देखते हैं अनुपात में, तो देखिए ये बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। तो जैसे समझाएं इसी तरह आपको लगाना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ से सवाल देख सकते हैं, तो कितना आया चौदह अनुपात ग्यारह, तो जैसे सवाल लगा इसी तरह आप लगाइएगा जरूर, ठीक है। तो इस सवाल का इसका सही जवाब क्या होगा, बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला नंबर देखिए आप सवाल, देखिए यहाँ पे है कि एक आयताकार कागज 40 सेंटीमीटर 22 सेंटीमीटर को मोड़कर एक खोखले बेलन के आकार में बनाया जाता है, जिसकी ऊंचाई 40 सेंटीमीटर है, बेलन की त्रिज्या ज्ञात कीजिए। देखिए कितना सिंपल होता है ये। देखिए आपको क्या कर रहा है कि इसकी ऊंचाई यानी जो बेलन, ये देखिए बेलन बनाया गया है इस प्रकार से, ये बेलन है, ठीक है, ये बेलन है, ये बेलन बना दिया गया। इसकी ऊंचाई यहाँ से लेके यहाँ तक दे दिए चालीस सेंटीमीटर, ये दे दिए चालीस सेंटीमीटर। जब बताइए कि ये आपका चालीस सेंटीमीटर है तो ये वाला भाग क्या होगा आपका, जैसे ये आपका आयत देखिए इस प्रकार से है ना आपका, ठीक, ये आपका क्या है कि चालीस है मान लीजिए और ये बाईस है, ठीक है। तो इसको क्या कर ऐसे मोड़ा जा रहा है तो ये चालीस सेंटीमीटर इसकी ऊंचाई हो गया, तो ये नीचे वाला भाग कितना हो जाए बाईस के बराबर होगा, या नीचे जो वृत्त है वृत्त किसके बराबर है, बाईस के बराबर है, या नीचे वाला जो भाग है बाईस है, तो इसका मतलब नीचे वाला भाग वृत्त है, तो वृत्त की जो परिधि होगी किसके बराबर होगा, बाईस के बराबर। बस सवाल में इसको आपको यहीं पे समझना था। देखिए वृत्त की जो परिधि होता है, परिधि या परिमाप जो होता है, वृत्त की परिधि कितना होता है, टू पाई आर होता है। यहाँ पे परिधि कितना दिया बाईस है, तो बाईस लिख लीजिए। यहाँ दो गुणे बाईस का मान कितना बाईस बटा के सात होता है गुणे आर. देखिए बाईस गुणे, अब इसको पक्षांतर कर लीजिए, जब इसको पक्षांतर करेंगे तो दो इधर आ गया तो एक बटा के दो हो जाएगा, ये बाईस बटा के सात है तो पलट जाएगा तो सात बटा के बाईस हो जाएगा, ठीक है। पक्षांतर करते हैं तो जो भिन्न भिन्न रहता है पलट जाता है, ठीक है। बाईस से बाईस कट गया, सात बटा के दो हो गया आर. अब भाग दे लीजिए, दो का भाग देंगे तीन दशमलव पाँच आर हुआ, तो आर का मान कितना हुआ तीन दशमलव पाँच। तो ऑप्शन में चलिए देखते हैं तीन दशमलव पाँच कहाँ पे दिया था, तीन दशमलव पाँच यहाँ पे दिया, इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। तो आपको ये चीज़ समझ में आएगा, बस आपको जो समझना था यहाँ पे, जब ऊंचाई आपका चालीस दे चुका है, ये ऊंचाई है, तो जो ये शेष भाग आपका बच रहा है, ये आपका नीचे वाला भाग ये परिधि होगा, यानी वृत्त के आकार का है, तो वृत्त के आकार का है तो इसके परिधि वाला फार्मूला बस आपको लगाना है, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए आपका उन्नीस नंबर का सवाल देखिए कि निम्नलिखित सारणी का माध्यक वर्ग पूछ रहा है कि इसमें से माध्यक वर्ग क्या होगा। देखिए माध्यक वर्ग ज्ञात करने के लिए पहले इसमें एक स्टेप ज्ञात करना पड़ता है आपका संचयी बारंबारता क्या होता है। तो संचयी बारंबारता ज्ञात करने के लिए आप क्या करेंगे कि इसी को थोड़ा सा आगे बढ़ा के इसकी संचयी बारंबारता ज्ञात कर लेंगे। और देखिए संचयी बारंबारता कैसे ज्ञात करते हैं आपको बताते हैं। पहले क्या लिखिएगा, संचयी बारंबारता, संचयी बारंबारता।
देखिए संचयी बारंबारता ज्ञात करते समय आप सभी को पता है कि पहले इसको यहाँ पे उतार लेते, जैसे कि तैसा सात है तो सात उतार लेंगे। अगला स्टेप क्या करेंगे कि इसको इसमें जोड़ेंगे, यानी सात पाँच बारह हो जाएगा। बारह जब आएगा, देखिए आपको पूरा बता देते हैं ना, ये बारह आ गया। अब इसको क्या करेंगे, इसके साथ जोड़ेंगे तो बारह में सोलह जोड़ लीजिए तो कितना होगा, आठ हो जाएगा, एक एक दो हो जाएगा, अट्ठाईस हो गया, ठीक है। अब अट्ठाईस में बारह जोड़ लीजिएगा, ठीक है। तो देखिए अब बारह जोड़ तो आठ दो दस हो जाएगा, दो एक तीन एक चार होगा, चालीस हो गया। अब चालीस में दो जोड़ लीजिए तो कितना हो जाएगा, बयालीस आ जाएगा। कितना आएगा, बयालीस। अब देखिए यहाँ यन का मान क्या होता है, यन का मान जो होगा, यहाँ यन का मतलब होता है कि इन सभी का योग। अब इन सभी का योग का मतलब जो यहाँ पे आता है वही इन सभी का योग होता है। तो यन का मान कितना आएगा, बयालीस। जोड़ के देख लीजिएगा आप, बयालीस ही आएगा, ठीक है। अब यहाँ से अगला स्टेप में क्या करते हैं कि यन बटा के दो ज्ञात करेंगे, यानी बयालीस बटा के दो ज्ञात कीजिए, कितना हो जाएगा, इक्कीस होगा। अब जो इक्कीस आ रहा है, अब संचयी बारंबारता में देखेंगे कि इक्कीस से बड़ी संख्या कौन सी है। इक्कीस से बड़ा देखेंगे तो इक्कीस से बड़ा आपका अट्ठाईस है ना, इक्कीस से तुरंत बड़ा कौन सी संख्या है, अट्ठाईस। इसका मतलब वर्ग, इसका जो होगा माध्यक वर्ग जो होगा यही वाला संख्या होगा, ठीक है। यानी इसके बीच में कौन सा आ रहा है, बीस और तीस आ रहा है ना, इसका सही जवाब माध्यक वर्ग क्या होगा, माध्यक वर्ग बीस और तीस आएगा। इसका सही जवाब बीस तीस, देखिए कहाँ पे, बीस तीस यहाँ पे, तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। तो इस प्रकार से बोर्ड के एग्जाम में सवाल पूछेगा तो जैसा समझाएं इसी तरह आप लगा लीजिएगा, ठीक है। ये सब आपको क्या ना जो प्रश्न पत्र रहता है उस पर नहीं करना रहता है, इस तरह आप रफ कार्य कीजिएगा ना, रफ पे आप कीजिएगा, आपको सिर्फ यहीं पे समझा दिए हैं, ठीक है। अब देखिए आपके सामने बीस नंबर का सवाल क्या है, यदि किसी बंटन के माध्य और माध्यक चौबीस दशमलव पाँच और छब्बीस है तो इसका बहुलक ज्ञात कीजिए। अब देखिए बहुलक क्या होगा, बहुलक बराबर होता है फार्मूला, आप सभी को बहुत बार ये सवाल पढ़ा चुके हैं। बहुलक बराबर होता है तीन गुणे माध्यक माइनस दो गुणे माध्य, ये होता है फार्मूला इसका, ठीक है। अब यहाँ पे बस मान रख लीजिए तीन गुणे माध्यक कितना दिया है, सवाल में थोड़ा रखते समय ध्यान दीजिएगा। यहाँ पे पहले माध्य दिया है तो जो पहला मान रहेगा वो माध्य को होता है, दूसरा मान क्या होता है माध्यक को होगा। ये रखते समय ध्यान दीजिएगा अन्यथा आप गलत कर देंगे। तो माध्यक रखना है तो माध्यक कितना दिया है छब्बीस, तो यहाँ पे छब्बीस रख लीजिएगा, माइनस दो गुणे माध्य कितना दिया है चौबीस दशमलव पाँच दिया तो चौबीस दशमलव पाँच रखिएगा, ठीक है। रखते समय जरूर ध्यान दीजिएगा कि आप पेपर में गलती करके चले आएंगे, ठीक है, आता हुआ प्रश्न गलती कर लेंगे। देखिए यहाँ पे तीन छः के अट्ठारह, तीन दूना के छः एक सात अठहत्तर हो जाएगा इसका। देखिए ये दशमलव है, दो पाँच दस, दो चौको आठ, एक नौ, दो दूना के चार, उनचास हो जाएगा। दशमलव एक अंक, दशमलव एक अंक पर लगा दीजिए। अब क्या करेंगे, अठहत्तर में से उनचास को घटा लेंगे, इसलिए दशमलव के बाद जीरो कोई मतलब होता नहीं है तो घटा लीजिए। तो यहाँ घटाएंगे, अट्ठारह में से नौ हो गया, नौ होगा, छः में चार गया दो, तो आपका बहुलक कितना आया, बहुलक आ गया आपका उनतीस। अब ऑप्शन में चलिए देखते हैं उनतीस कहाँ पे, तो ये वाला सवाल आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, ठीक है।
अब फ्रेंड्स देखिए जितने भी बहुविकल्पी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपके थे कराए हैं। अब यहाँ से स्टार्ट होता है खंडवा, जहाँ से आपके दीर्घ उत्तरीय प्रश्न स्टार्ट होते हैं। आपको इसका जो सॉल्यूशन है दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों का नेक्स्ट वीडियो जब लाएंगे तो उसमें प्रोवाइड कर देंगे आप सभी को, ठीक है। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें। और फ्रेंड्स यदि इसका नेक्स्ट वीडियो लॉन्ग क्वेश्चन का चाह रहा है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा, आपको जल्द से जल्द इसका लॉन्ग क्वेश्चन आपको प्रोवाइड कर देंगे, ठीक है।